स्वागत है आप से लिगा प्येस्डी ग्लासेज में हम लोग की सीज है इडियमेंट फेजिस की उसमें जो है में लगवक पांच पार्ट पढ़ चुके हैं आज जो है इसका 6 है तो चले इसमें जो लेक्षोरड है क्या वाड़े ध्यांता समझते हैं Carry Matters with High Hand क्या मतलब इसका बताएं High Hand का मतलब हुता है कि किसी भी चीज को Tightly लेना Tightly समझते हैं Tightly का मतलब होता है Straightly लेना बहस समझ मांद ली High Matter Sorry Matter ौह मतलब किसी भी चीज को तो जब आप किसी से डील करते हैं तो इसका मतलब होता है To Deal मतलब शक्ति से नहीं पड़ते हैं किसी से किसी से जो आपकी बात्चीत है वो कैसी है टैटली है ठीक है ग्होगें तो उसी को बोलते हैं केरी मैटर्ड वीद हाई नीं कोBeat आपकी जो डील है किसी से जो आपकी बातचीद है वो कैसी है? टाइटली है ठीक है? तो वो क्या कहते है? To deal with someone tightly या straightly. शरी next के है? किलिप किस पे? One's wins. मतलब पंखों पे क्या लगा देना? किलिप लगा देना? मतलब किसी की आजादी को कि क्या पंक काट देना कहने का मतलब होता है कि किसी को आजादी नहीं देना मैं समझ मैं कि जैसे मानी जी मैंने मुला कि कि जो ठोटा भई है वो कैसा है कि मतलब बहुत ही आजादी है लेकिन जो फैमली वाले हैं क्या उसकी आजादी वे क्या लगा देते हैं रस्ट्रिक्शन लगा देते हैं ठीक है तो क्या तो रस्ट्रिक्ट रोकना किसको उसकी आज उमीदेबा समझ में आगे कैनी में इता विद वाहे हैं मतलब डिल विद समवन कैसे टाइटली ए स्टिटली और क्लिप वन सुभी मतलब क्या तो इस्ट्रिक वन सुभी नेश्ट कै अचपा क्यों समझ में आ जाए तो वो क्या होता है है तो वह क्या होता है घ्रवाप सीखरता है थौ कम हों कुलेell चीज की पार आपको संझ चाहिने किसी बीसेज में जोहनी का होलते हैं कम उमीदेबा समझ में आ गए हो जफिट णेक्स कै कर नेक्सार क् olur को ऑट जाड़ privately तो अचानक से क्या लगाने पढ़ जाएं विचो ब्रेक लगाने पढ़ जाएं तो इसका मतलब होता है Sudden Stopping बास समझ में आ गई जब गाडियों में अचानक क्या लगा जेते हैं विचो ब्रेक लगा जेते हैं तो वहीं पर यूज होता है क्या? Come to a stand steady अमीर अबास समझ में आगे अचलेप वन्स विच मतलब क्या आजादी पर क्या लगा जिना है? लाम लगा जिना है ठीक है यह आपने सुना ही होगा important भी है सुना भी होगा Come off with flying glass मतलब क्या है उच्छो? To Come Out Successfully समझ में आगे समझ में आगे जब लोग सफल हो जाते हैं जब लोग सफल हो जाते हैं तो क्या बोलते हैं? Come off with flying glass उमीर अबास समझ में आगे Come off with flying glass मतलब क्या होता है To come out successfully होता है Training complete हो गई अब आ रहा है क्या? Successfully होता है Cross one's mind इसका क्या मतलब होता है Cross one's mind एको यह मोश्री यह जब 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 जाते हैं किसी भी काम के लिए जाते हैं और हमें अचानक से आ रहा हो गई पैसे दुखे पर भूल गई सा एक्जाम देने गई तो अभी पैंतों में लाया नी मैं अचानक से जो आपके दिमार्ट में कोई चीज आती है तो उसी को बते है Cross one's mind मतलब दिमार के Cross किया एकदम से कोई आइडिया आ है मतलब come up to come up with ideas with idea ठीक है to come up with ideas ठीक है Cross one's mind मतलब अचानक से कोई भी idea या कोई भी चीज आपके दिमार्ट में आती है तो उसी को बते है Cross one's mind यह तो सुने ही होगा आपने पाकिस्तान वाले के लिए उसके आता है सुनाओगा आप लोगे कि वो वो चीज मांगते हैं जो चीज इंपॉसिबल है मतलब कोई भी ऐसी चीज मांगना जो पॉसिबल ना हो उसी की दिल लगता है cry for the moon to want something impossible पताया ना जैसे वो पाकिस्तान वाले हमें से कहता है हमें कस्मी देदो ये देदो possible है नही possible है बास समझ में आगी हम तो उनका भी लेड़े तो कहने का मतलब यह है cry for the moon का मतलब होता है कि कि किसी भी ऐसी चीज को मांगना जो possible ना हो ठीक है चलिए उमीर की बास समझ में आगई चलिए खली बन टैम आपको लिखना अटमेटिक सभी रादी हो जाएंगी तो इसको अटा देता हूं चलिए नेक्स बताया मुच्र curry favor with इसका मतलब क्या इसका मतलब तो सीड़े से यह है आपने सुना भी होगा favor with मतलब to support somebody किसी की सायता करना किसी की सायता करना favor with से समझ में आ जागा to support somebody तो curry favor with का मतलब होता है किसी की भी सायता करना यह क्या है रिचो call on speed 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 होता है speed होता है क्या होता है फावडावडा होता है call on speed speed का मतलब होता है mostly यही तब यूज होता है कि जब कुछ लोग होता है frankly बातशीत के आदि होता है हमें सब frankly बोलते है तो यह वहीं पर यूज होता है to speak speed ठीक है यह तो सुना होगा आप लोग ने carry the day मतलब इंडिया ने क्या किया test match जीता तो क्या बोलते हैं इंडिया carried the day किसका of the last test match ठीक है क्या हुआ carry the day का मतलब होता है win जीतना to win victory ठीक है ठीक है उमीद अबाद समझ में आ गए carry the day का मतलब होता है किसी भी चीज को जीत रहा उमीद अबाद समझ में आई गए cut a sore figure क्या होता है इसका मतलब क्या होता है यह तभी यूज होता है जब कोई आपसे गलत रहवार करता है behave badly कैसा behave badly वहाँ पर कहा हुज होता है cut a sore figure ठीक है कहा हुज हुज होता है behave badly बाद समझ में जैसे बिटिंग में क्या होता है किसी ने आपको जोता है रक्तिमी इसे बोला ठीक है तो क्या बोलोगी आप cut a sore figure कोई आपसे behave कैसे करता है मतलब badly करता है तो आप समझ जाना क्या होता है cut a sore figure समझ के नेक्स के ये तो सुने की होगा आपने cry over split milk जो milk फैल गया उस पर क्या होना कुछ होगा क्या नहीं खाली पस्ताने के बेंट इसका मतलब खाली क्या होता है पस्ताना चलिए नेक्स के रचव cut one squat cut one squat according to one's cloth cut one squat cut cut अपनी कपडे के हिसाब से काट होगे मतलब उस उनाओ आप लोगने चाहदत के हिसाब से क्या फैलाने चाहिए पैर फैलाने चाहिए ठीक है यह वही बादा है to live once with once mean ठीक है तो कहने का मतलब होता है कि अपनी budget के हिसाब से जीना अपने budget के हिसाब से जीना या किसी कैसे क्या कि जितने ही पैसे हों उस इस हिसाब से खर्चा करना चाहिए तो ऐसी जगह पे बच्चों यह होता है you cut one's court according to one's cloth ठीक है इसका मतलब यह होता है कि अपनी चाहदर के हिसाब से क्या खर्लान अची है अब लोग कहेंगे नहीं जी अम तो चाहदर बढ़ा बढ़ा देंगे तो बच्चों मोटिवेशन ही का लग चीज है लेकिन विलाग जो है आपको इसी चीज को ध्यान देना चीए कि आपको फिलाओ ठीक है चली कॉर नेम सिसका मतलब ले उसे नाम से बुलाए कि क्या हो गया नहीं वह मुझित चोटा है तो मुझे वह ऐसा लगा जैसे गाली दी कॉर नेमày मतलब ले टेए अचीज को उ आपको इल्सं tbsp होता है to abuse कैसे बैइ उसने मुझे नाम से बुछा है है मुझे कैसे लगा मुझे ऐसा कि उसने मुझे क्या दी दाने नहीं तू अप्योस बहुत समझ में आगए चलि नेक्स के आवे चुब कल्टेन लेक्षे ली तो बहुत सुना होगा आप लोगोंने बताओ कल्टेन लेक्षे वही होता है यहां लिखू इसका मतलत है तू रिवबग इसका मतलब इस कोड्ट सुना होगा डाटना जो वाइफ जो हमने पती को हजबन को क्या डाटती है तो उसी को बहुते है बच्छे करदेन लेक्षे मुझ की ज़िए वहीं पर यूज़ होता है जब वाइफ जो है कि आपने हजबन को डाटती तूम का ना थे यह इतना टाइम मुझे है यह वह है पक्पो के बाप आट तो वह सब चीजे जो है वहाँ पर क्या जी होता है बच्छो काल्टन लेक्चर बात समझ में आगे होगी चैने ठीक है तो क्याने का मतलब यह है आप ने खाली वन टाइम लिकिए और आटमाटिक यह सब याद हो जाएंगे और इं इंपोडेंट तो है तो खाली लिया गरना है वन टाइम लेकिए और आटमाटिक आपको मुझे में दे कि याद ही हो जाएंगे ठीक है थैंक्यू सो मच और पढ़िए मैनत कीजिया भी SAC का एक्जाम होने वाला है CHSL का और CGL का भी तो मैनत सहीज दे होनी चाहिए ठीक है